नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जितेंद्र चौधरी। स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Jk EduTech में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Yes Bank लिमिटेड के बारे में। जी हाँ दोस्तों, Yes Bank लिमिटेड में लगातार दो दिनों से तकरीबन पाँच परसेंट का अपर सर्किट लगता हुआ आपको दिख रहा है और जिस तरह से यहाँ पर तेज़ी बनी हुई है, निफ्टी भी अपने ऑल टाइम हाई के करीब है और बैंक निफ्टी भी अपने हाई टाइम के करीब है। और इस भयंकर तूफान के समय जो है Yes Bank लिमिटेड भी अब कमर कस चुका है, एक तैयारी बना चुका है कि आपके पैसे को डबल करने का। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों ने Yes Bank लिमिटेड के साथ जुड़कर जितनी हिम्मत दिखाई है उतनी बहुत ही काबिले तारीफ है, क्योंकि जो लोग यहाँ पर पैनिक होके या जो लोग इस डर से कि Yes Bank लिमिटेड का शेयर कहीं सिंगल डिजिट में ना हो जाए, वो उनको जो है आज बहुत पछतावा होता होगा कि काश Yes Bank लिमिटेड के शेयर को मैंने नहीं बेचा होता। मैं बार बार आपसे आग्रह करता था, विनती करता था कि आप जो है प्लीज़ Yes Bank लिमिटेड को होल्ड कीजिए, टाइम दीजिए, क्योंकि हर एक चीज़ का अपना टाइम आता है। और कुल मिला जुला कर कहा जाए तो Yes Bank लिमिटेड का अब टाइम जो है यहाँ से शुरू हो चुका है। आज का डाटा अगर यदि आप देखेंगे तो आपको होश उड़, आपके जो है होश उड़ जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, जिस तरह से आज डाटा रिलीज हुआ है Yes Bank लिमिटेड में और जो सबसे बड़ी न्यूज़ निकल के आ रही है Yes Bank लिमिटेड के ऊपर, वो जानना आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। और आज Yes Bank के शेयर में तकरीबन 4.65% का अपर सर्किट लगा, 60 पैसे का अपर सर्किट के साथ जो है एक ओपन हुआ और वहीं से क्लोज भी हुआ। बड़ी न्यूज़ क्या है दोस्तों, एक बार कवर करने की कोशिश करते हैं। Yes Bank का जो care, Yes Bank care upgrade डेप्ट इंस्टॉलमेंट रेटिंग, इंस्टॉलमेंट रेटिंग आप समझ रहे हैं, जो बैंक का जो बैड बॉन्ड थे या जो डेप्ट बॉन्ड थे, जिससे Yes Bank लिमिटेड को काफ़ी ज़्यादा परेशानियों का सामना झेलने को मिल रहा था, अब उसकी रेटिंग जो है अपग्रेड हो गई है। केयर अपग्रेड की रेटिंग जो है अपडेट हो गई है डेप्ट इंस्टॉलमेंट की। तो ये जो है एक बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि जब बैंक का इंफ्रास्ट्रक्चर बॉन्ड, बैंक का जो इंफ्रास्ट्रक्चर बॉन्ड होता है वो जो है आ, पहले इसका केयर रेटिंग था बी प्लस, पहले इसका रेटिंग था बी और अब हो गया दोस्तों बी बी बी, यानी कि ट्रिपल बी हो गया, जो कि एक अच्छी बात है। इस वीडियो में पूरा एनालिसिस करेंगे कि कौन सा क्या अपग्रेड हुआ है। सबसे पहले हम बात करते हैं दोस्तों Yes Bank लिमिटेड के जो है लोअर टीयर टू बॉन्ड में। तो पहले इसकी रेटिंग केयर बी थी, लेकिन अब ये केयर बी भी हो गई है। और इसका जो इंफ्रास्ट्रक्चर बॉन्ड था वो भी बी था, अब जो है दोस्तों B B plus B B हो गया, यानी बी थ्री टाइम बी हो गया। और जो इसका लोअर टी सेकेंड बॉन्ड था, इसको जो है कि, केयर ने इसकी रेटिंग दी थी बी प्लस बी, अब जो है ये बढ़कर जो है बी बी प्लस हो गया है। और जो इसका अपर टीयर सेकेंड बॉन्ड था, ये भी दोस्तों केयर डी था पहले पहले एक केयर डी था, अब जो है इसका हो गया है केयर बी बी प्लस, जो कि एक अच्छी बात है। इसके अलावा प्रीपेचुअल बॉन्ड की जो पहले रेटिंग थी दोस्तों केयर डी, अब ये अपग्रेड होकर केयर बी बी प्लस हो गई है। यानी कि जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम Yes bank लिमिटेड में थी वो थी दोस्तों इसके बॉन्ड को लेकर। आप लोगों ने काफ़ी सारा न्यूज़ सुना होगा कि Yes bank का जो बॉन्ड है उससे रिलेटेड मद्रास हाई कोर्ट में केस भी चल रहा था। तो काफ़ी ज़्यादा न्यूज आई बैंक के बारे में और ये अफवाहें भी फैलाई गई कि Yes bank लिमिटेड का शेयर सिंगल डिजिट में आएगा। E M K global financial solution ने जो है ये तो इतना तक कह दिया कि आप इसको बेच दीजिए और इसका टारगेट रखा था नौ रुपये। और उन चक्कर में और उन अफवाहों के चक्कर में बहुत से लोगों ने जो है Yes bank लिमिटेड के शेयर को बेच दिया। लेकिन कहते हैं ना कि इंतज़ार का फल बहुत मीठा होता है और अब आपके इंतज़ार की घड़ियां समाप्त हो गई और Yes bank लिमिटेड अब यहाँ से धूम धड़ाका मचाने के लिए पूरी तरह से तैयार हो चुका है। अब आपके पैसे को बहुत ही जल्द डबल रिटर्न मिलता हुआ यहाँ पर दिखेगा। इसके अलावा बात करते हैं Yes bank लिमिटेड में कि सबसे इंटरेस्टेड चीज़ क्या है। देखिए Yes bank लिमिटेड का जो सबसे इंटरेस्टेड चीज़ है वो है इसके एफ I I और एफ पी आई और जो इंस्टीट्यूशनल सेक्टर के जो बायर हैं, अब वो जो है अपनी होल्डिंग Yes bank लिमिटेड के बुक वैल्यू में आ, दो साल से बढ़ा रहे हैं और दो सालों के बाद जो है इम्प्रूव करने की कोशिश में लगे हुए हैं quarter on quarter. Quarter on quarter देखें तो जो एफ I I है यानी कि जो विदेशी इन्वेस्टर हैं, इसके अलावा एफ पी आई इंस्टीट्यूशन है और आपको पता होगा कि एल I C Bharat की सबसे बड़ी जीवन बीमा निगम company life insurance corporation of India यानी कि भारतीय जीवन बीमा ने भी Yes bank लिमिटेड में अपनी हिस्सेदारी खरीदी थी। आपको नहीं भूलना चाहिए कि जब ग्यारह रुपये बारह रुपये के नीचे इसने अपना लो बनाया था या पीओ के बाद, तो उस समय एल I C ने जो है अपनी हिस्सेदारी इसमें बढ़ाई। क्यों बढ़ाई? वो इसलिए बढ़ाई ताकि उनको पता था कि Yes bank लिमिटेड में एक बड़ा धमाल होगा और Yes Bank limited bounce back करेगा। उनको इसलिए पता था क्योंकि उनको जो है अपने मैनेजमेंट के ऊपर भरोसा था और मैनेजमेंट ने एक करके दिखाया है जो बैंक को चाहिए। और बैंक जो है लगातार अच्छी न्यूज बैंक में आ रही है, कोई भी बैड न्यूज नहीं आ रही है। जो जो अफवाहें फैलाई जा रही थी बैंक में लेकर, पहले मैंने भी एक वीडियो अपलोड किया था कि एक न्यूज आई थी मनी कंट्रोल पे कि एनपीए को सेल करके, लेकिन बाद में डिक्लेयर हुआ कि Yes bank ने अनाउंसमेंट किया, ऑफिशियल अनाउंसमेंट किया कि ऐसी कोई न्यूज नहीं है। तो एक बहुत अच्छी बात है। अभी देखा आपने पाँच दिन पहले Yes bank का शेयर बारह रुपये तीस पैसे, बारह रुपये पंद्रह पैसे के बीच में मूव कर रहा था। अब अब देखिए क्या सिनेरियो बन रहा है, अब स्टॉक कहाँ से कहाँ पहुँचता हुआ आपको दिख रहा है। मैं बार बार बोलता था कि सबसे इसका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जो दोस्तों था वो था बारह रुपये, या पीओ वाली जो प्राइस थी वो सबसे मजबूत इसका सपोर्ट का काम कर रही थी। और यहाँ पर कई बार Yes bank लिमिटेड का स्टॉक आया और यहाँ से टकराने के बाद ऊपर गया।
आप चार्ट को ध्यान दे, ध्यान से देखें, मैंने वनडे का चार्ट लगाया है। यदि आप चार्ट को ध्यान से देखें तो चौदह रुपये के लेवल को कई बार ये टच करने की कोशिश किया Yes बैंक लिमिटेड, लेकिन बार बार इसको जो है रिजेक्शन मिली है पिछले दो महीनों से। लेकिन अब बहुत ही जल्द आपको जो है ये टारगेट आपको अचीव होता हुआ दिखेगा। आज तेरह रुपये चौवन पैसे पे स्टॉक अभी मतलब रन कर रहा है और जो आज इसमें गैप अप ओपनिंग हुई है वो सबसे बड़ी बात है, क्योंकि गैप अप ओपनिंग सबसे इंपॉर्टेंट है। क्योंकि Yes बैंक लिमिटेड में पिछले दस दिनों से जितनी गिरावट हो रही थी, इन दो दिनों के ट्रेडिंग सेशन ने जो है उसको पूरा कर दिया। यदि आप चार्ट को ध्यान से एनालाइज करें तो आपको साफ पता चलेगा कि पिछले 10-12 दिनों का जो ट्रेडिंग सेशन था और जिसमें बैंक में लगातार गिरावट बना हुआ था, मात्र दो दिन के अपर सर्किट में जो है कहां से कहां पहुंच गया। अब इसका अगला टारगेट है दोस्तों चौदह रुपये। चौदह रुपये का लेवल जैसे ही टच करेगा फिर ये स्टॉक रुकने का नाम नहीं लेगा और जल्द ही आपको बीस रुपये का टारगेट भी Yes बैंक लिमिटेड में बनता हुआ दिखेगा। यदि आप वॉल्यूम की बात करें तो लगातार चार दिनों से जो ये ग्रीन कैंडल आपको बन रही है ना, वॉल्यूम चार्ट है, आप देखिए किस तरह से जो है इसमें जो है लोग जमकर खरीदारी कर रहे हैं। दिवाली का मौका है और लोग जो है इसमें पैसे बनाने की फिराक में हैं और ज़बरदस्त यहाँ पर बाइंग देखने को मिल रही है, जो कि Yes बैंक लिमिटेड के लिए एक अच्छी बात है। इसके बाद जो सबसे अहम और जो सबसे इम्पोर्टेंट जो मैं अपने हर एक वीडियो में कवर करता हूँ वो है दोस्तों डिलीवरी डेटा, क्योंकि किसी भी स्टॉक का डिलीवरी डेटा सबसे इम्पोर्टेंट होता है। यदि आप किसी स्टॉक को एनालाइज करते हैं तो एक बार आपसे विनती है कि आप उसका डिलीवरी डेटा डेटा चेक कर लीजिए, क्योंकि डिलीवरी डेटा से आपको साफ पता चलाता है कि बायर कितने एक्टिव हैं और सेलर कितने एक्टिव हैं। तो Yes बैंक लिमिटेड का शेयर कभी चार सौ रुपये पर ट्रेड कर रहा था, आज कंडीशन है कि चौदह चौदह रुपये के ऊपर ट्रेड कर रहा है। तो इसमें अच्छा समय आएगा, लेकिन आपको वेट करना पड़ेगा। एक बार देखते हैं आज का डिलीवरी डेटा कि आज का डिलीवरी डेटा क्या रहा। आज के दिन में Yes बैंक लिमिटेड में चार करोड़ तैंतालीस लाख छः हज़ार दो सौ बाईस की क्वांटिटी में Yes बैंक लिमिटेड में शेयर ट्रेड किए गए हैं, जिसमें से चार करोड़ तैंतालीस लाख छः हज़ार दो सौ इक्कीस की क्वांटिटी में जो है शेयरों की डिलीवरी उठाई गई है। जी हाँ दोस्तों, हंड्रेड परसेंट जितना क्वांटिटी शेयर आज ट्रेड हुआ है उतने की डिलीवरी यहाँ पर उठाई गई है। यानी कि इससे साफ पता चलता है कि लोगों का विश्वास एक बार फिर से Yes बैंक लिमिटेड की तरफ मुड़ चुका है। अब देखिएगा जैसे ही दो तीन दिनों के ट्रेडिंग सेशन में देखिएगा ऐसी कोई बड़ी न्यूज आएगी, अब एक बड़ा इन्वेस्टर यहाँ पर अपना हाथ डालेगा और फिर ये स्टॉक आपको रॉकेट की तरह उड़ता हुआ दिखेगा। अभी भी बाइंग ऑर्डर में आप चेक करें एनएसई की वेबसाइट पे तो अट्ठारह लाख इकसठ हजार चार सौ छिहत्तर की क्वांटिटी में तेरह रुपये पचास पैसे के भाव पे अभी भी Yes बैंक लिमिटेड में बाइंग के लिए पड़ा हुआ है, जो कि एक अच्छी बात है। कल यहाँ पर सिनेरियो करोड़ों में था, लेकिन आज 18 लाख में है, तो 18-19 लाख कम नहीं होता है, आपको पता होगा इतनी क्वांटिटी।
तो मैं अभी बात कर रहा था कि देखिएगा बीच में एक न्यूज आएगी और कोई एक बड़ा इन्वेस्टर जैसे ही इसमें पैसे को इन्वेस्ट करेगा फिर ये स्टॉक आपको चौदह रुपये के भाव पे नहीं मिलेगा और आप चाहकर भी इस स्टॉक को बाय नहीं कर पाओगे। तो यदि आपने एफपीओ के बाद बारह रुपये, पंद्रह रुपये, सोलह रुपये, पच्चीस रुपये या किसी भी प्राइस पे यदि आपने यस बैंक लिमिटेड को बाय करके रखा है तो आपके पास एक ही ब्रह्मास्त्र है, एक ही शास्त्र है, होल्डिंग। जी हाँ दोस्तों, होल्डिंग, वेट एंड वॉच। इसके अलावा मैं कुछ नहीं कहूँगा। मैं शुरू से कह रहा हूँ कि आप जो है वेट कीजिए, वॉच कीजिए, आपका टाइम आएगा और टाइम आ चुका है यस बैंक लिमिटेड में पैसे को कमाने का। लेकिन यहाँ पर एक छोटी सी गलती बहुत महंगी पड़ सकती है, तो प्लीज़ वेट कीजिए और एंजॉय कीजिए। तो आई होप दोस्तों वीडियो आपको जरूर पसंद आएगा। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए।